Hello friends, welcome to selection classes. Selection classes में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में अपन पढ़ेंगे भारत के राष्ट्रीय प्रतीक। फ्रेंड्स, अगर आप कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए मील का पत्थर साबित हो सकता है, क्योंकि फ्रेंड्स चाहे किसी भी एग्जाम क्यों ना हो, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी क्यों ना कर रहे हो, लेकिन भारतीय प्रतीक से एक प्रश्न तो डेफिनेटली पूछता ही है। फ्रेंड्स, अभी तक आपने अगर सिलेक्शन क्लासेज को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। फ्रेंड्स, इन राष्ट्रीय प्रतीकों की अगर आपको पीडीएफ भी चाहिए तो हमारा टेलीग्राम ग्रुप है at the rate selection classes, आप इसको सर्च करके या डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, डायरेक्ट वहां से आप पीडीएफ प्राप्त कर सकते हो। चलिए फ्रेंड्स, बात करते हैं आज के फर्स्ट प्रश्न की। पहला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय ध्वज कौन सा है? फ्रेंड्स, भारत का राष्ट्रीय ध्वज है तिरंगा। इसके निर्माता हैं पिंगली वेंकैया। भारत के राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे तीन रंगों की क्षैतिज पट्टियों के बीच में नीले रंग के एक चक्कर द्वारा सुशोभित ध्वज है, जिसकी व्याख्या पिंगली वेंकैया ने की थी। चलिए फ्रेंड्स, दूसरा क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ है। ठीक है, भारत में बाघों को बचाने के लिए प्रोजेक्ट टाइगर शुरू किया गया था और सन उन्नीस सौ तिहत्तर में बंगाल टाइगर को राष्ट्रीय पशु घोषित किया गया था। इससे पहले फ्रेंड्स भारत का राष्ट्रीय पशु शेर था। ठीक है, चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय फूल कौन सा है? तो भारत का राष्ट्रीय फूल है कमल। क्लियर है। अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? तो भारत का राष्ट्रीय पक्षी है मोर। फ्रेंड्स, इसे 26 जनवरी उन्नीस सौ तिरसठ को भारत का राष्ट्रीय पक्षी घोषित किया गया था। क्लियर है। अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय वृक्ष कौन सा है? तो भारत का राष्ट्रीय वृक्ष है बरगद। फ्रेंड्स, बरगद का आपने पेड़ देखा होगा, जिसकी क्या होती है, जिसकी शाखाओं से जड़ें निकलकर वापस जमीन को छू लेती हैं, जिससे और गहरे तने इसके चारों ओर तने के रूप में उनकी जड़ें हो जाती हैं, इसलिए इसे राष्ट्रीय वृक्ष घोषित किया गया है। चलिए फ्रेंड्स, अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है? तो भारत का राष्ट्रीय फल है आम, मैंगो। क्लियर है। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। भारत का राष्ट्रीय पर्व कौन सा है? तो भारत का राष्ट्रीय पर्व है 15 अगस्त, 26 जनवरी और 2 अक्टूबर। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। भारत के राष्ट्र कवि कौन है? तो भारत के राष्ट्र कवि है मैथिली शरण गुप्त। इन्हें भारत का राष्ट्र कवि का दर्जा मिला हुआ है। क्लियर है। अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय वाक्य कौन सा है? तो भारत का राष्ट्रीय वाक्य है सत्यमेव जयते। इसका अर्थ होता है कि हमेशा सत्य की विजय होती है। ठीक है, चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय चिन्ह क्या है? तो भारत का राष्ट्रीय चिन्ह है अशोक चक्र, जिसे सारनाथ स्थित सिंह स्तंभ में अंकित किया गया है।
फ्रेंड्स, आपको बता दूं कि 26 जनवरी 1950 को अशोक स्तंभ को भारत के राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में आधिकारिक रूप से स्वीकार किया गया था। ठीक है, चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, भारत की, भारत ने राष्ट्रीय चिन्ह को कब अपनाया था? तो 26 जनवरी 1950 को भारत ने इस राष्ट्रीय चिन्ह को स्वीकार कर लिया था, अपना लिया था। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई चौड़ाई का अनुपात कितना है? तो भारत के राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात है तीन अनुपात दो, मतलब कि तीन फीट लंबा और दो फुट चौड़ा। और इसमें जो अशोक चक्र है बीच में, जिसमें 24 तिलियां होती हैं, वो इसके सफ़ेद पट्टी के लगभग व्यास के बराबर होता है। ऊपर केसरिया रंग होता है, बीच में सफ़ेद और नीचे हरा रंग होता है। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय ध्वज के बीच में स्थित चक्कर जो कि नीला होता है, इसमें तीलियों की संख्या मैंने आपको अभी बताया 24 होती हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज के प्रारूप को कब अपनाया गया? तो संविधान सभा ने इस राष्ट्रीय ध्वज को 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया था। ठीक है, ये एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अगला प्रश्न है, संविधान सभा ने तिरंगे को आम नागरिकों को ससम्मान फहराने की अनुमति कब दी? तो आम नागरिकों को संविधान सभा ने 26 जनवरी सन 2002 को आम नागरिकों को भी इसकी अनुमति दी गई कि आम नागरिक भी हर दिन किसी भी दिन इस तिरंगे को ससम्मान पहना सकता है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय ध्वज के लिए क्या इस्तेमाल किया जाता है? तो राष्ट्रीय ध्वज के लिए केवल हथकरघा खादी का इस्तेमाल किया जाता है, जो या तो सूती होती है या फिर रेशम की होती है। ठीक है, अगला प्रश्न है, भारत का झंडा गीत, भारत का झंडा गीत विजय विश्व तिरंगा प्यारा, ये जो गीत है इसकी रचना किसने की थी? तो इसकी रचना की थी श्री श्यामलाल, श्री श्यामलाल गुप्त पार्षद ने इसकी रचना की थी। फ्रेंड्स, आपको बता दूं, सात पद वाले इस मूल गीत के बाद में कांग्रेस ने इसे तीन पद में कर लिया। पहला, छठवां और सातवां को संशोधित करके ध्वज गीत के रूप में मान्यता दे दी थी। यह गीत न केवल राष्ट्रीय गीत घोषित हुआ, बल्कि अनेक नागरिकों को, अनेक नौजवानों और नवयुवतियों के लिए देश पर मर मिटने की प्रेरणा का स्रोत भी बना। ठीक है, अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय गीत गाने में लगा समय पैंसठ सेकंड। तो गाने में, राष्ट्रीय गीत को गाने में लगभग पैंसठ सेकंड का समय लगा है। अब ये गीत कौन सा है? तो राष्ट्रगीत है वंदे मातरम। इसके रचयिता हैं बंकिम चंद्र चटर्जी, जिसे बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय भी कहते हैं। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय गीत को कब लिखा गया था? तो राष्ट्रीय गीत को अठारह में लिखा गया था। फ्रेंड्स, आपको बता दूं कि बंकिम चंद्र चटर्जी ने इसकी रचना सन अठारह में संस्कृत और बंगाल मिश्रित भाषा में की थी। ठीक है, अगला प्रश्न, और ये आनंद मठ उपन्यास में इसको लिखा गया था। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय गीत को सर्वप्रथम कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन में कब गाया गया? तो राष्ट्रगीत को सबसे पहले अठारह सौ छियानवे में गाया गया था कांग्रेस अधिवेशन में। इसके अध्यक्ष थे रहीमतुल्ला सयानी। क्लियर है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम को संविधान सभा ने राष्ट्रगीत के रूप में कब स्वीकार किया? तो संविधान सभा ने वंदे मातरम को 26 जनवरी 1950 को राष्ट्रगीत के रूप में स्वीकार किया गया। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय गीत के प्रथम गायक कौन थे? तो राष्ट्रीय गीत के प्रथम गायक पंडित ओंकारनाथ ठाकुर थे और इसकी धुन जो बनाई थी वो बनाई थी जद्दूनाथ भट्टाचार्य ने। ठीक है, अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय गीत का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया था? तो राष्ट्रीय गीत का अंग्रेजी में अनुवाद अरविंद घोष ने किया था। किसने किया था? अरविंद घोष ने किया था। और उर्दू में अनुवाद आरिफ मोहम्मद खान ने किया था। क्लियर है। अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय गान गाने में लगा समय बावन सेकंड। तो राष्ट्रीय गान को गाने में ओनली बावन सेकंड का समय लगा। अब ये है कौन सा? तो राष्ट्रगान है जन गण मन, इसके रचयिता है रविंद्रनाथ टैगोर। ठीक है, अगला प्रश्न है, राष्ट्रगान का सर्वप्रथम प्रकाशन भारतीय विविधता शीर्षक में कब हुआ? तो इसका प्रकाशन सबसे पहले उन्नीस सौ बारह में किया गया। तत्वबोधिनी पत्रिका में इसका प्रकाशन सबसे पहले किया गया। अगला प्रश्न है, राष्ट्रगान को राष्ट्रगान के रूप में कब अपनाया गया? तो राष्ट्रीय गान को राष्ट्रगान के रूप में 26 जनवरी 1950 को सबसे पहले अपनाया गया था। अगला प्रश्न है, राष्ट्रगान को सर्वप्रथम कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन में कब गाया गया था? तो राष्ट्रगान को सर्वप्रथम 27 दिसंबर 1911 को कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन में गाया गया था। ठीक है, इसके अध्यक्ष थे पंडित विशन नारायण दत्त। क्लियर है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय गान का अंग्रेजी अनुवाद रविंद्रनाथ टैगोर ने कब किया? तो रविंद्रनाथ टैगोर ने उन्नीस सौ उन्नीस में इसका अंग्रेजी में अनुवाद किया। मॉर्निंग सॉन्ग ऑफ इंडिया शीर्षक से इसका अनुवाद किया गया था। अगला प्रश्न है, भारतीय संसद का अधिवेशन आरंभ होता है। तो भारतीय संसद का अधिवेशन जनगण मन से आरंभ होता है और समापन इसका वंदे मातरम से होता है। ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय शोक के समय राष्ट्रीय ध्वज कितने दिनों तक झुका रहता है? तो राष्ट्रीय शोक हो जाता है तो उस दिनों में 12 दिनों तक राष्ट्रीय ध्वज जो है आधा झुका रहता है। अगला प्रश्न है, विक्रम संवत कब प्रारंभ हुआ था? तो विक्रम संवत अट्ठाई अट्ठावन ईस्वी पूर्व से आरंभ किया गया था। क्लियर है। अगला प्रश्न है, भारत में राष्ट्रीय कैलेंडर आधारित है, तो राष्ट्रीय कैलेंडर किस पर आधारित है? तो भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर शक संवत पर आधारित है, जो कि अठहत्तर ईस्वी से कनिष्क ने चलाया था। अलग अगला प्रश्न है, शक संवत कब प्रारंभ हुआ? तो शक संवत हुआ था अठहत्तर ईस्वी पूर्वी में, इससे कनिष्क के शासनकाल में हुआ था अठहत्तर ईस्वी में। क्लियर है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय कैलेंडर का प्रथम और अंतिम महीना कौन सा है? तो राष्ट्रीय कैलेंडर का जो हिंदी कैलेंडर है उसका प्रथम महीना चैत्र है और दूसरा महीना है फाल्गुन। ठीक है। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, अभी तक आपने हमारे चैनल सिलेक्शन क्लासेज को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। प्रश्न है, राष्ट्रीय कैलेंडर को कब अपनाया गया? तो राष्ट्रीय कैलेंडर को 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को सबसे पहले अपनाया गया था। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कैलेंडर क्रिश्चियन कैलेंडर से पीछे हैं, तो कितने वर्ष पीछे हैं क्रिश्चियन कैलेंडर से? अठहत्तर वर्ष पीछे हैं। ये भी आपको याद रखना है। राष्ट्रीय कैलेंडर जो हिंदी कैलेंडर है और अंग्रेजी कैलेंडर जो क्रिश्चियन बर्नार्डे ने बनाया था वो अठहत्तर वर्ष पीछे हैं। अगला वर्ष, अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय सूचना पत्र कौन सा होता है? तो भारत का जो राष्ट्रीय सूचना पत्र दस्तावेज होता है वो श्वेत पत्र को माना गया है, श्वेत पत्र को बनाया गया है राष्ट्रीय सूचना पत्र। अगला प्रश्न है, भारत की राज्य भाषा कौन सी है? तो भारत की राज्य भाषा है हिंदी। ठीक है। अब भाग सत्तावन में अनुच्छेद 343 के अनुसार हिंदी भाषा को राज्य राजभाषा घोषित किया गया है, राष्ट्रभाषा घोषित किया गया है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय पक्षी दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय पक्षी दिवस 22 नवंबर को मनाया जाता है डॉक्टर सलीम अली के जन्म तिथि पर। तो फ्रेंड्स, डॉक्टर सलीम अली एक बहुत ही अच्छे पक्षी डॉक्टर थे। ठीक है, इसी के जन्मदिन पर ये 12 नवंबर को राष्ट्रीय पक्षी दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो भारत का राष्ट्रीय खेल है, खेल है हॉकी। ठीक है, अगला प्रश्न, और हॉकी के जादूगर किसे कहते हैं? हॉकी के जादूगर कहते हैं मेजर ध्यानचंद को। अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है? तो भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है गंगा डॉल्फिन, जिसे हाल ही में 5 अक्टूबर उन्नीस सौ उन्नीस को घोषित किया गया था। तो फ्रेंड्स, ये मैंने सारे जो प्रतीक चिन्ह हैं भारत के वो मैंने आपको इस वीडियो में बताए हैं। फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने सिलेक्शन क्लासेज को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।